अगर आप गौर करेंगे तो देखेंगे कि आज के दिन इंसान में ज्यादा से ज्यादा पाने का लालच पढ़ता जा रहा है और शायद इसी के कारण इंसानियत कम होती जा रही है यह तक कि लालच के चलते इंसान आजकल एक दूसरे को मारने से भी दो बार नहीं सोचता आपने अभी देखा कि कैसे एक औरत की और एक आदमी की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई यह दो एक्जामपल्स हैं जो साबित करते कि आज के दौर में लोगों के लिए जान की कीमत क्या है क्या हुआ था इन दोनों के साथ कि इन दोनों का अंजाम इतना भयंकर था कौन थे इन दोनों का कनेक्शन सिर्फ इनके कतल के साथ था या जीते जी भी इनका कोई कनेक्शन था आगे गर की अद? ने काम बहुत था सेटे तुसरे गाउं भेजा था काम की सिल्सिले में चुट हमें सब पता है कि आपूरा दिन क्या काम करते हैं या घर में खाने को दाने नहीं है और साब को आयाशा करने होती बार तो मुझपर कभी यकीन क्यों ही करती सच बोलों के तो क्यों नहीं करूंगी यकीन मैं ये मुष्पर? मुष्पर पगला गई हो का? हाँ? दर्मादे खुल कर सो लिए यो कुछ और बोला गया तो तो का? तो? का चुरा कर लेकर जाएगा व इस गर में से? है का इस गर में चुराने को? चुपकर चबर चबर बद कर भूग ले खाने दे भूग तो हमें भी लगी है लेकिन कुछ नहीं है खाने को कुछ नहीं है मतलब? कुछ थाई नहीं बनाने को तो का बनाते हैं? किराने बादे राशन ले जाती न? किराने बादे नहीं का इतना उधार हो गया है कि वो आप राशन ही नहीं दे रहा हैंको तो खाने को नहीं मिलेगा गुच्छ का कर दियो पीओ और सुझाओ अपसे यही मिलेगा जब तर तुम पैसे का इंटिजाम नहीं करते हो मजाग बना कर रखती है मजाग तो तुमने हमारी जिंदिगी का मना कर रखती है तो प॑ल आके धीओ si है पुषभ भुषभ भुषभ भुषभ! पुषभ! पुषभ! का भागिए! सर, गुम्शूदगी की रिपोर्ट लिखवानी है, सर. कुश्पानामे, सर. अठाइस साल की है. दो दिनों के सर, ग्याइब हुए. पर आप कोन है? क्या लगते है इनके? सर, ये जानने वाली, बेहन की तरह है, सर. ये तो शादी जुदा लगती है? हाँ, सर. पर इनके पती का है? वो क्यों नहीं आए, कम्रेंड लिखवाने है? सर, इनके पती का नाम ललन है. दिल्ली में छोटा सा बीजनस है, सर. तो चिल्काना और बुल्ली गाओ आना जाना होता रहता है. वो यहां इसके नहीं आया क्योंकि पुष्पा ने ललन को छोड़ ली है, सर. वो सर्पंच है ना सर, प्रताप यादा और बुल्ली गाओ के. उनसे शादी करने वाली उती. लेकिन दो दिन पहले मुझे रात को पॉल आया थी. उश्पा? हलो? हलो, अखिलेश, तुम हमें लेने आ सकते हो. अभी? हाँ, अभी. जल से जल, प्लीज. हुआ क्या है पर? किलिश, हमने फैसला किया है कि हम प्रताप यादा से शादी नहीं करेंगे. क्या हुआ? वह, हम तुम्हें मिलने के बाद बताएंगे. प्लीज हमें लेने आजाओ. नौ पची तक आजाओ. हाँ, ठीक है. मैं इंतिजार करता रहा थी. लेकिन वह आई नहीं. मैंने फोन भी किया लेकिन फोन अब तक बंदा रहा है. अगले दिन मुझे दिल्ली जाना था, तो मैं चला गया. वापस आदिक बाद मैंने बहुत कोशिश की. लेकिन वह नहीं प्रताप यादा हो किया है नहीं ललन सिंख्या. लेकिन प्रताप याद होगी तो दो दिन बले शादी हो गई है ना? हाँ, सर किसी और सकी. मैं जादा नहीं जानता, सर. आप प्रीज पता लगाजी ना कि कहा है. अरे हमें क्या पता पुश्पा कहा है? अभी कुछ दिन पहले सरपंच कारयाल से एक लड़का भी आया था उसके बारे मुशने के लिए. जानते हैं, इसलिए यहां आएं. आपके और पुश्पा की शादी होने वाले थे ना? हाँ, हम पुश्पा से शादी करने वाले थे, वो अपने पती से तलाग देके, हमारी मदद के लिए आई थी. लेकिन शादी से एक दिन पहले, भुगायब हो गई. हम यह शादी नहीं करना चाहते, इसलिए हम अपने पती के पस वापस जा रहे हैं. क्या? तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो? पुष्पा मेरे, हलो, हलो. लेकिन अकिलेश नहीं बताया कि वो लल्लन के पस वापस नहीं गई. तो गई होगी गई. देखिए, पुष्पा ने जो भाईया को बताया हमने आपको बता दी. पताया उसके वाईसे हमें कितनी परशानी हुई. चत्रु. नाक कड़ने की नोबत आ गई थी, दरवाजी हमारी. एक दिन बाद शादी थी, आस पास के तमाम गाउं में निमंतरन दिया हुआ था. वो तो अगवान की कृपा है, कि शादी से एक दिन पहले हमें सपना मिल गई, जिन से हमारी शादी होई. कि अनक कितनी परणामी होती है मारी, लीजे, शाइपी जेए. सर उस तरह. चल दिखा. Pooja, जड़ा चेक करो. कुपता आसपास चेक करो. सर बोडी को देखके इसकी उम्रे तो नहीं बिता सता है, लेकिन लड़की यांगी हुए. Pooja, जड़ा इसका हाथ देख. यह मूठी निकाले इसका हाथ. शर्मा, तुम्हें याद है, दिसम्बर के महिने में, हमारे थाने में एक औरत की मिसिंग कंप्लेंड दज होई थी. उस और पंच, जिसकी शादी होने वाली थी, जिसकी बीवी शादी से एक दिन पहले भाग गई थी. उस औरत की. तुम्हें फोन में इसकी फोटो होगी? Sir, है. जूम करो उसके हाथ पे, इसकी अंगुठी की. और इस अंगुठी से मैच करो. Exactly. वह ही है. Sir, उंथी देख के तो यसा लगता है कि कुष्पा की है, पर अंगुठी के लिए उसकी फैमिली से डिने मैच कराना चाहते हैं. उसके किसी फैमिली मेंबर को जानते हो? No, sir. मैं तो नहीं जानता है, लेकिन ललन जानता होगा, sir. ललन. उसका हमेशा पैसों के लिए जगडा करती थी मुसे. कितनी बार तो खाना भी नहीं बनाती थी. मुझे वो के पेट पाड़ी बेकर सोना पर्चा था. तुविन महने पहले उखड़ चोड़ चलेगे. बाद में पता चला कि वो भुल्ली गाव के सरपंच के आँ ठाही वी. अर उसी सरपंच प्रताव यादब के साथ चारी करने वाली है. उसके बाद उसका क्या हुआ मुझे नहीं मालू. और मैं जाने की कोशिश भी नहीं. तो तुमारे कहने का मतलब यह है कि पुष्पा नहीं जब तुमारा घर चोड़ा, उसके बाद से तुमने उससे कभी बात नहीं कि. करसम से सर, कभी बात तक नहीं कि मैं उससे. च्छा? चूट बोलता है हमारे साथ? उश्पा के कॉल रिकॉर्ड्स हैं हमारे पास? तेहरे दिसंबर की रात को उसने तुछ से फोन पे बात की थी. उसके बात वह काई भूई है? हाँ, हाँ, सर, एक कॉल आया था मुझे. मैं हेलो हलो बोल रहा था लेकिन सामने से कोई आवाज नी आ रही थी. तो मुझे लगा कि.. कॉल अचानल कट गया. तो तेरी कोई बात नहीं है? तुने कॉल बैक भी नहीं किया? हाँ, मैंने दुबारा कॉल नहीं किया. क्योंकि मुझे इस बात का गुस्ता है, कि वो मुझे छोड कर गई है. लेकिन आप ये सब क्यों पूच रहे हैं, क्या मिल गई किया आपको? वो नहीं मिली है, लेकिन एक अवरत की लाश मिली है. क्या? शर्मा, जरा वो अंगूटी दिखाओ. जरा अंगूटी देख और बताओ, पुष्पा की है क्या है? ऐसे अंगूटी पुष्पा भी पहनती थे. नहीं मतलब? मतलब इस तरह के अंगूटी गाओं के हर औरत पहनती है. मंजिर के बार बिकती है साब. लेकिन ये पुष्पा की है यानि ये पता रिसकता से. पुष्पा की फैमिली में कोई और भी है? एसके फैमिली में से देख आई है हरी शुकला. कानफून में रता है. नमबर दौसका. शर्मा, तो पुष्पा के भाई हरी परसाथ का पता लगाओ और उसका DNA सेंपल कलेक्टरो और यह लेलन इसकी पूरी कुर्णी निकालो ऐसा करो एक कांस्टेबल को साधी वर्दी में इस लेलन पर नजर रखने के लिए बोलो अब एक मेहने में हमारे प्रेवी हो जाएंगे शत्रू हमें न तुमसे किछ पात कर लेकिए बताओ हम चाहते हैं कि शादी के बाद मारा अलग घर हो क्यों पहिया बाभी के साथ क्यों नहीं रहना पर शत्रू हमारी प्रेविस सिका क्या जो एक साथ रहते हैं उनका प्रिविस ही नहीं होता गया ऐसे तो जो जो एक साथ रहते हैं उनका प्रिविस ही नहीं होता गया ऐसे तो जो जो एक साथ रहते हैं उनका प्रिविस ही नहीं होता गया ऐसे तो जो एसे बोलरो जैसे सपना भाभी हमेशा से वहीं रहती थी थी अमेशा से नहीं रहते थी, फिछल तीन मेने से आयो ही है भाबी बहुत अच्छी है क्या बात है भाबी मा बिल्कुल ऐसी मालिश करती है तुम जब सपना भाबी से मिलोगी तब तुम्हे पता चलेगा कि वो कितनी अच्छी है अच्छा हुआ वो पुष्पा भाग देगा और भाइया को सपना भाबी से शादी करनी पुड़ी इसमाथ अच्छी है उन्हें लेखो सब ठीक हो जाएगा हम सर पुष्पा के भाई हरी शुकला के अनुसार पुष्पा के उससे बात ही नहीं हुई थी लेकिन उसका DLA सेम्पल तो लिया ना तुमने? ले लिया अच्छा वेरी गुड इस सेम्पल को बॉड़ी के साथ टेस्टिंग के लिए लाब में बेज़ दो सर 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 कॉंस्टिब अमंत यादा को कॉल आया था ललन गाओ के भार भवानी मंदर में शादी कर रहा है अच्छा वूम स्रिसिद्धि बिनायक स्वाः अश्ट बिनायक स्वाः वूम गन-गन बताई स्वाः सर जिस कॉंस्टिब को उनने ललन पे नज़र अखने के लिए कहा था उसने हमें बताया कि पिछले दो सालों से ललन का चकर चिलकना का उकी एक औरत अम्बिका से चल रहा है इसी बात को लेकर पुष्पा ललन पे बहुत चिड़ती भी जैसे ही पुष्पा ने घर चोड़ा लोगों ने बताया कि अम्बिका को ललन के घर पे रात बे रात देखा गया है इस ललन को बहुत जल्दी है दूसरी शादी करने की इतनी भी क्या जल्दी है उच रसमें हमारे साथ भी निभाई है यूक सर क्या हुआ सर पुष्पा के होते वे तुम दूसरी शादी कैसे कर सकते हो तुमारी पत्नी है ना पुष्पा तेकिन आप ही नहीं तो बोले थे कि पुष्पा मर चुकी है असा नहीं कहा था कि मर चुकी है यह सिर्फ इतना कहा था कि क्या वो पुष्पा की बॉड़ी है, हमें शक है, कन्फर्म नहीं किया था, लेकिन कुने तो कन्फर्म ही कर दिया है इसा तो नहीं तुने पुष्पा को मार दिया, इसलिए तु अम्भिका से जूशी शादी कर रहा है, पुष्पा के मर्डर के जुन में अरेस्ट करो ज़िए सर, रुकि एक मिरी बात सुलें सर, देकि ये सच है कि पुष्पा की वज़े से पैसा और डिल खो दिया ता मैंने, यहां एक मैने इसको मारा नहीं सर, फून से डील और कॉन सा पैसा? प्रताब आदव की टील थी सर, वो पुष्पा के साथ चार साल के लिए सादी करने जाता था, इसके बदले में वह हर महीने मुझे ठाई लाग रुपया देने बाला थी सर, चार साल के लिए शादी? ऐसी सर्पन के सीट औरतों के अरक्षित थी और वो कुवारा था इसलिए उचाहता था कि कोई आउनत नकली पत्नी बनके उसके थाफ रहे सर बस और कुछ निए तो वो पुष्पाई क्यों हो तेखे सर वो मुझे स्कूल के जानता था इसलिए वो मेरे घर पे आया और यह सब अरे अरे असे कैसे देदे अपनी पत्नी को प्रताफ बोरा गे हो का थंडे दिमाग से हमारी बात को सब्जो लाला था एको हम तुमारे बश्पन के स्कूल के दोस्त हैं हमको बना कर रहे हो तो ऐसे भी हमको एक और चाहिए जिसे भूलनी गाओं में कोई नी जानता हो अरे अरे नकली शादी है डील है डील है अरे कैसे हम अपने पत्नी को तुमको ते देदे कुष्भी हम तहियार है जी बस पबलिक के सामने अमारे साथ रहना पड़ेगा और सतंची का काम सिखा देंगे इसको हम इसको रिकुल चिंता मत करो हैं हां बोलो हम तयार प्रताप जी को बताई कब करने नकली शादी शीका बात बड़ी आज़ा यह सुनो ज़ए इस तुनो ज़ए पकड़ो पकड़ो देर लाख रुपे रखो पैसा और सुनो बस एक काम करना है कि चार साल तक पुष्पा को फोन नहीं करो गया तो है ठीक है तैयारी करो पुष्पा के अंदर पैसों का लालज भना परा था सा सर पैसे को देखती ही नियत खराब हो जाती थी इसकी एक दिन पैसा लेकर भाग तो अखिलेश ने तुझे यह नहीं बताया कि ही पुष्पा ने परताब के साथ शादी नहीं किये रहां से भी बाग गई है कि बताया था था सर लेकिन वह यह बहुत नहीं कर रही हूँ अपने गर वापस हा रही हूँ तो एटो अगर वे अगर वह जाएगी तो इसके जो भूली गाओं के बाहर जो लाश मिली ए उपुष्पा की है ना, भाही मारा ना तुने उसे? कस्थम से बोल रहो हो मुझे नहीं पता मैंने इसको नहीं मारा सथ वो तो हम पता लगा ही लेंगे किसने मारा है जब तक केस सॉल नहीं हो जाता दाओं के बहार नहीं जाएगा तू और हाँ यह दूसरी शादी करने की भी ज़रूत नहीं है समझ गया वरना तेरी बारात आने से निकालूंगा मैं प्लॉट को डवल उप कीजे बस ध्यान रखिएगा कि बीच बीच में फूलों के पौदे भी लगाने है पूबलिक गाडन प्रोपर्टी है ओ ठीक है सर्पन जी हो जाएगा पेपर साइन होगे जी एलिजे पाच लाग रुप है पेपर दो तीक है सर्पन जी हो जाएगा राज राज का रहता है यह जी जी जु प्रणाम रामप्रासाद की फाल का क्या हूँ तो मैंने टेज प्रकाश को बहुदा तो तुमको क्यों बोलते हैं जी जु पर वो तो मैंने हमारे जी-जू होने का फाइदा मत उठाओ वैसे भी पूरे गाउं में सपना के सरपंची का दंका बजाते फिरते हो काईदे में रहोगे तो फाइदे में रहोगे जी-जी-जू कैसे हो भीया? नमस्ते बभी नमस्ते जब भीया वो ट्यूबल वाले केस में शास्ती जी मान गए देखा सीखो इन से कुछ हमारे भाई होने के नाते अकड सकते हैं लेकिन नहीं जो काम हम इनको बोलते हैं उदी इमानदाली से पूरा करते हैं किसी दूसरे पर थोकते नहीं है समझे? जीजुपर वो काम में जहीं तो कह रहे हैं, कुछ सीखो शत्रू से, पर नहीं, तुम्हारे दिमाग में तो गोबर भरा है, अब खड़े क्या हो, जाओ यहां से प्रणा शत्रू, आज तुम्हारी शादी के काट छपके आजाएंगे, और आज हम तुम्हारी पसंद का खाना बनाएंगे, जी वादी, चले जी प्रणा अरे राज, अरे क्या कर रहे हो, नीचे उत्रो गिर जाओगे आपको क्या फरक पड़ता है, जाओ अपने पती और देवर को देखो, मैं तो नौकरूना घर का तो जी पात Bennett कर रहे हो? चलो नीचे उत्रो. नीचे उत्रो! वो लोग आपको मिलके सब वेउकुण बना रहे हो. आपको ये बात समझ नहीं रहे सब रभबन के स्टाम के स्टने इस्टरमाल कर्रे है, जीजु, आपको और चुछ नहीं अपने जीजु को थोड़ा सा वक्तो दो ताकि वह विश्वास कर पहें दीदिया, आप गलित फेमी में, आप जो सोच रेना वैसा दिन कप्डी नहीं आएगा अलिया राजशु सर, सर हमने प्रताप के बारे हम पता किया, तो उसका राइट हैंड, तेश प्रकाश एक हिस्ट्री शीटर है, उसकी बीवी राजश्वरी प्रताप के घर नोकरानी का काम करती है, सर पडोसी उसे फूश्टाच की, तेक पडोसी कमली संग ने हमें बताया की, राजश्वरी को भूशन जोलर्स के यहां पर चांदी के बरतम बेस्तुए देखा है मैंने, तो राजश्वरी नी चोरी की, जब मैंने उसे पूछा तो उसने पताया कि परताप भाहिया ने उसे गिफ्ट दिये थे, गिफ्ट, हाँ, पहले भी मैंने ऐसे गिफ्ट बेस्त दुकान पर उसको देखा है, लेकिन लगता है जब से सपना भावी आई उसे गिफ्ट मिलना बंद हो गया है, यह राजश्वरी और अताप यादाव, इन दोनों को कोई चक्कर रह गया, सर कमणी ने कुछ खुल के नहीं बताया, उसने नहीं बताया तो सिधे राजश्वर इसका क्या मतलब? साब बहुत मौका पर स्लोग है, मतलब अपने फाइदे के लिए कभी भी बदल सकते हैं, देखे न, यह तो भायाजी ने कभी शादी ने की, सारी जिंदी की कुवारे थे, पर जैसे सरपंशी कुरसी बचाने का मौका आया, उने फटाफर शादी कर ली, भायाजी की पीने के आदत हैं, बहुत बद्वीजी करते हैं, अर तुमारा पति? उह कौनसा दूद का दूला है? साब, हम मानते के वो दूद के दूले नही है, पर जब से उन्हों ने हम से शादी किए, वो बदल गए हैं, हां वो भायाजी के छोटे अ मोटे बुरे काम कर मतलब लोगों को डहराना धमकाना उनके पैसों को संभालना तुम्हारे भाहिया जी के लिए तुम्हारे पती तेजप्रकाश ने कोई खून भी किया है यह आप क्या बूर रहे है साब हम खूनी नहीं है तो इतने डर क्यों रहे है साब पिलीस को देख के कौन ही गरता है हम लोग को गरीब आदमी है साब जैसे तर से करके गुजारा होता है हमें छोड़ दो साब तेरे दिसंबर को कहा थे तुम तेरे दिसंबर मतलब जिस रात पुष्पा गायब हुई उस रात कहा थे तुम साब यह तो घर पर ही थे हाँ साब मैं घर पर ही था और अगले जब हवेली पोँचा तो पताचला पुष्पा जी भाग गई भयाजी बहुत गुस्से में थे क्योंकि शादी के सारी तयारियां हो गई थी सर सर, DNA रेपोर्ट आगी है बॉडि का DNA पुष्पा की भाई हरी शुकला से मैच हो गया तो मतलब साफ है बॉडि पुष्पा की है सर और सर पोस्मोटम रेपोर्ट के हिसाब से पुषपा की मौत 13 December की रात को ही हुई थी और इस अखलेश ने हमें बताया था कि पुषपा का 13 December की रात को 8 बजे फोन आया था और 9 बजे दोनों मिलने वाले थे लेकिन पुषपा अखलेश से मिलने पहुची ही नहीं मतलब तब तक उमर चुकी थी कि सवाल तो की मैओ कि एक हिसे मारख इसमें फिर जं Sağol तो वहीं का मई ईंटारा किसे लेकि चिगालं की पुस्पा करने कि एकिसी और इप़िये के घ्र के बने के लिए तैयार हो ग unleash खंट में जो ड्ञाहिए पैस s 1.500,000 रुपया वो भी लेकर भाग गई थी इस ललन के पास पुष्पा को मारने का सब से स्टोंग मॉटिव है इसे रेस्ट करो तब तक मैं परताब यादव से जरा पता करता हूं कि पुष्पा के बारे में उसने हमसे जूप क्यो बला तुम मानते हो तुमने असी डील आफ किया था डेड़ लाग रुप एडवांज जिये थे और वो पुष्पा तो खोद हमारे दर्वाजे पाई थी शादी करने के लिए तयार थी आन टाइम पे दोगा दे दिया उसने उसने दोगा दिया मार दिया उसे सर डाइम लेचलो एसे रिगा प्ष॥्पा का मर्ड़र एक में कियो तुम पड़् नहीं बार सर प्रताबसर्शु से कुछे ना उन्होंने मारा होगा सर पहे नहीं कुछ दिया किया हुआ हिम्मत की भाहिया पेलगा रहे कि थे अश्पा की चिह कैक्ट्टर साब में बुष्पा की मौत से हमारा कोई लिना देना नहीं है क्या हुआ था हुसराथ लेकि हम कुछपा से मिलने उसके कंबरे बेगे तो पुछपा हमें नहीं देगी तो पूरे घर को ढूंडा हमने, वो कहीं नहीं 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 पिर बाद में कुष्पा का फोन आया उसमें बोला कि हमसे शादी करने को तैयार नहीं है, इसलिए घर छोड़के गई है उसराथ तुमने पी रखिये थी, जैसा सावाल कर रहे हैं हमने सुना है तुम रोज और पीरने के बाद ज़्यादे ही तरणनुम में आ जाते हो और बत्तमीजी करने लगते हो तो सब्सक्ता है तुमने उसके साथ बलातकार करे की कोशिश की उसने विरोध किया तुमा डाला हूसे नहीं लेक्ट इख तुमने इन्सपक्टर साब बात कर रहे हैं हम आप अप क कर भए तेरा तारिक को कहा था तुमने मंगीदेर के साथ फिल्म देखेंगे था सारनफूर में होई पर खाना खाया और ग्यारा बजी खर वापस आ गया सपना जी जी पुष्पा को जानती है जी नहीं राजेशोरे को आप बड़े महंगे तुफे देते हैं हाँ बुनक्स ओली जीवाली देते हैं क्यों हमें पता चला है कि राजेश्वरी मार्केट में बड़े महंगे महंगे सामान बेच रही है यह कहकर कि वह तोफे आप उसे देते थे अपना लॉकर अपना सामान जरा चेक कर लीजेगा प्रताप पीने के बाद कंट्रोल में नहीं रहता था यह लेकिन जब हमने प्रताप से पूछताच की थी तो उसने बताया था कि उसने किसी वी औरत के साथ कभी भी कोई बत्तमीजी नहीं की और सपना ने उसकी हाह मिलाई थी तो नहीं है जैसे की पुछता होने ओने वाली यह तो इस परताप ने कभी किसी गाम ओली और उसके साथ कोई बत्तमीज़ी की थी क्या सर्र सर्र में तो किसी ओड़त की तर्फ मनच artistic तक मुझे बट गर्व है कि मेरे वेटा प्रताप भाईयाची को अपना आदर्श मानता है अरे गाववालों के हिसाब से ये प्रताप याद अद भगवान के समान है तो इस राजेश्वरिग्नी हमें कौन से प्रताप के बारे में बता दिया शत्रू और हमने पूरे घर के सामान को चेक किया यह रही वो लिस्ट तो तुमने पिछले कुछ दिनों में चुड़ाई इसमें कोई गल्ती नहीं है इस सारा सामान हमने चुड़ाया था पैसो के लिए हम में माफ कर देजे बहाजी तौरादर तौरादर अपनी शकल मत दिखाना रहा है नकर जाओ तुम भी जाना चाहते हो बहाजी हमारे बीबी की गलतियों को माफ कर देजे बहाजी आप जैसे माली खंपू कहा मिलेगा बहाजी हम आपको छोड़ के नहीं थेहेंगा भी जी बहाजी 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 सर हो सकता है प्रताप में कोई कमी नहों लेकिन यह नई सरपंच सपना यादव उसके बारे मैं ऐसे नहीं कह सकते क्योंकि प्रताप से पहले उसके शादी अमर शर्मा नाम की एक आगमी से हुई थी ठीक है अमर और सपना इन दोने से अलग लग बात कर रहे है हाँ सर मैं हूँ सपना का अभागा पती अमर शर्मा अभागा अरे अपनी बीवी को छोड़ दिया फिर भी खुद को अभागा बता रहे हो नहीं सर मैंने उसे नहीं छोड़ा उसी नहीं मुझे छोड़ दिया जैसे उसे पता चला कि वो प्रताप किराय की बीवी के साथ सरपंच की कुर्सी भी दान पर दे रहा है उसने मेजे छोड़ दिया परताप को गयसे जानते होते हैं? सब ददाप कभी मेरा दोस्त हुआ करता था लेकिन जैसे हुआ उससे पता चला कि मैं कंगाल हो गया हूँ तो उसने मुसे दोस्ती खतन कर दी लेकिन लेकिन सपना बीच में आ गए उसने बिना किशी सर्थ के उसकी बात माल ली और मुझे छोड़ दिया तो और क्या करती सर? दूसरी आदमी से शादी करना ही बहतर था बजाए अपनी जान लेने के अमर को शराब पिने की बहुत बुरी लथ है रोज शराब पिने के बाद वो मुझे मारता पिरता था मैं तो अपनी जिन्दगी खतम कर देना चाहती थी जब प्रताब जी की मुझे डील मिली तो मुझे वो मेरी हर समस्या का हल लगी इसली जिए मैंने डील एक्सेप्ट कर ली तो सर इसमन मैंने क्या गलत किया? और अमर तलाग के पेपर पे साइन कर चुका था तलाग के पेपर थे? नहीं सर वो तलाग के पेपर कैसे हो सकते हैं? वो प्रताब नहीं तो मुझे बोला था कि वो डील के पेपर थे? सब ने बहुत पड़ा लिखा नहीं हूँ मुझे नहीं पता कि उनका अगजों में क्या लिखा था और प्रता पर मुझे बोला भी था कि वो पेपर मुझे वापस लोटाएगा लेकिन नहीं लोटा है उस और ऐसा कोई अग्रिमेंट साइन नहीं वा था और रही बाद तलाक की तो उसका फैसला एक दो दिन में आ जाएगा आप लोग चाहें तो तैसिलदार के आफिस में जाके पता कर सकते हैं और आज के बाद हमारी गहर मौझूदगी में हमारी पत्ती से बाचीत करने मत आईएगा आप लोग जा सकते हैं प्लीज सर दस तरीक की राद पुष्पा जिस बाइक पे भागी थी का भागी तो बाइक पुष्पा को पिक करने से बले गराज में रुखी थी वो गराज बाइपास रोल पे था माइक सीचीटीवी कैमरा था और सर उस आदमी ने अपना हेलमेट उतारा था सर देखिए वो आदमी कौन है ये तब से हमार बेव को पना रहा है ले क्या हुशे तुमारी लोकेशन रिकॉर्ड के हिसाब से पहले उस रात तुमने अपनी पाइक का पंचर बनवाया फिर पुष्पा को पिक अप किया उसे परताब के घर चोड़ा उसके बाद तुम सर अंबिका के रिष्टे के वारे मालूम चिल गया था है वो बहुत डरी हुई थी सर अपने पहिश्यों के लेकर इसलिए उसमें सोचा कि क्यो ना चार साल के लिए प्रताब की बीवी बन जाए और वो पैसे सर जो उसकी डील के थे वो उसने लिये ते गर से सर मैंने उसे प्रताब के लिवर चोड़ा था दो दीम बाद उसका फिर सिफोन आया और उसने मुझे बुलाया जैसा कि मैंने सर आपको बताया भी ज़िए कि मैं वहां गया था जर अच्छे से याद करके बताओ उस रात पुषपाने फोन पर तुम से क्या कहा था अलो अखिलेश हम प्रताब यदर से शादी नहीं कर सकते क्या हुआ या कि नौकरानी राजेश्वरी को हमने चोरी खड़ते हुए पकड़ा बहुत हंगामा हुआ और उसके बदी तेज उसने हमें चाकू दिखा गर ठंकाया कहने लगा कि हम अपना मुवान रखे तुम ठीक तो हो हाँ हम ठीक है तुम बस नौबचे तक आजाओ पाकी बाते हम मिलकर बताएंगे हाँ ठीक है सर्थ मैंना आपको बता है तो, मैं वहाँ गया था, मैं इंतजा कर रहा था, लेकिन पुष्पा वहाँ आई नहीं, मैंने फोन भी लगा है लेकिन फोन नहीं उठा ऐसा उसने नहीं ऐसा भी तो हो सकता है कि तुम जूट बोल रहे हो, पुश्पा सच्मिट मारे पाइस आई हो, तुमने उसे शादी के लिए प्रपोस किया, उसने मना कर दिया, तो गुस्से में आकर उसे मार दिया, क्यों नहीं हो सकता? सर, सर, आप ये क्या बोल रहे हैं? पुश्पा को बहन मानता था मैं. शक के मिना पर पुलीस ने अखिलेश को कस्टडी में रखा, लेकिन अभी तक पुलीस को ये समझ नहीं आ रहा था कि पुश्पा का कातिल कौन था, और उसने कतल किया क्यों? ललन के पास मोटिफ था, तो प्रताप और अखिनेश के पास भी अपने कारण थे पुश्पा को मारने के लिए. ललन ने कस्टडी में ये माना कि उसने पुश्पा के बारे में गलत कहा था. पुश्पा दरसल प्रताप की डील पे कभी हां कहना ही नहीं चाहती थी पर ललन ने उस पर दबाब डाला और उसने खुद प्रताप से अडवांस लिया राजेश्वरी ने कबूला कि उसने प्रताप के कैरेक्टर के बारे में जूट कहा था पुलीस से वो खुद सर्पंच बनना चाहती थी इसलिए उसने प्रताप को ओफर किया था उसकी टेंपररी बीवी बनने के लिए लेकिन बजाए उसे चुनने के, पहले प्रताप ने चुना पुश्पा को और फिर सपना को पुलीस कश्मकश्मी थी कि क्या वाकरी प्रताप निर्दोश है। लेकिन दो दिन बाद पुलीस को प्रताप के खिलाफ एक कंपेंड मिली जिसने सब को चौंका दिया। प्रताप जी ने हमारे साथ रेप किया है सर। क्या? आपके पती ने शादी की डील हुई थी क्या प्रताप दीदी को हाथ भी नहीं लगाएगा। दोनों को अलग-अलग कम्रे में रहना था। सर दो महीने तक सब ठीक था। लेकिन कल रात प्रताप जी हमारे कम्रे में आया ह। छूट बोल रही है उ सपना दिमाग चल गया उसका। तो तुमने सपना के साथ जबरदस्ती नहीं की? यह बिल्कुल नहीं कल रात पीने के बाद जब हम अपने कम्रे पर जा रहे थे तो कुछ मुनत करें आपकी कहीं चोट लग जाएगी आपको नहीं जुरूद नहीं हम चल रहा ही कैसी बाते कर रहे हैं? हमें अपना फरसो निभाएं दीजे पत्नी है हम आपकी वो सपना हमें खुद फषा रही है वो क्यों फषाएगी? वो भी अपने ही पती को रेप के इल्जाम में शाएद उसको बढ़का रहा होगा कौन? उसका नाकारा भाई राज वो भढ़का रहा होगा उसे? कौन किसे भढ़का रहा है और कौन छुपा रहा है वो तो हम पता लगा ही लेंगे बिलाल तो हमने सपना को मेडिकल के लिए भेजा है प्रताब जूट बोल रहा है हम तो सिफ नाम के सर पंच है एक रबर स्टैम्प है हमें कब क्या कैसे करना है इन सब का फैसला प्रताब जी करते है और सर दोनों ही सूर्तों में तो बदनामी हमारी ही होगी हमें तो हमारी जान जाने का भी खत्रा है कहीं हमारे साथ भी वो न हो जाए जो पुष्पा के साथ आपका कहने का मतलब है कि पुष्पा को मारा? हमें नहीं पता, सर. हम कुछ नहीं जानते हैं. पुष्पा कुछ नहीं जानते हैं. अभी है यह पावफुल आदमी है कि इस के लिए कुछ भी नामुम्किन नहीं है. और वो तेज और शत्रू, उसके एक आवस पे कुछ भी करने के लिए खड़े हो जाएंगे। सर प्लीज आप दीदी को प्रोटेक्शन दे दीजिए। देखिए इनकी मेडिकल रिपोर्ट आने तक हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। वह रुखना बढ़े हैं। तो या तो इसका मतलब यह था कि यह रिष्टा दोनों की रजामंती से हुआ। या फिर सपना ने खुद को सरेंडर किया प्रताप की आगे डर के मारे। तो क्या सपना के साथ मैरिटल रिप हुआ था। जो असल में एक शादी थी ही नहीं, सिर्फ चार साल की डीट थी। पुलीस प्रताप को लेके एक और बार कंफ्यूज हो गी थी क्योंकि एक सपना प्रताप के खिलाप फिर से कंप्लेंट लेके पहुची कि प्रताप ने उसे मारने के लिए गुंडे भीजे थे जब वो सरपंच ऑफिस से निकल कर घर वापस जा रही थी। सपना ने जहां एक तरफ अपने चोट के निशान पुलीस को दिखाए वहीं दूसी तरफ यह भी बताया कि गुंडो ने उसे प्रताप की बदनामी न करने की हिदायत दी थी। और उनमें से एक के आवाज तेज प्रकाश जैसी थी। अरे हमने कोई रेप, कोई अटेक निकिया इनके ऊपर थी। और हम कल पूरी शाम भायाजी के साथ ही थी। तो हम कैसे अटेक कर सकते हैं। सर, यह तो एक दूसरे का ही साथ देंगे ना। यह शाथ कड़ा रहे है। दादा गर्मी मात दिखा वाना यहीं ठंडा कर दूगा। अधा कुर्सी के लिए यह सब डील मत करो। आपने मेरी एक नहीं सुनी। अभी देखिए भईया आपको अभी चोट नहीं बचा सकते हैं। आपकी अहालत मुझसे देखी नहीं जा रही। नेरे तरफ से जो कुछ भी होगा ना मैं करूंगा। आप आराम से घर में रहिए। आपको कोई नुक्सान नहीं पहुंचाएगा। अगर किसी ने भी ना आख उठा के देखा। या इनकी कम्प्लेंड आई। पाभी, अंदर आजाओ। हाँ, आजाओ। ये एक गवाही लिखाया था अबने। आपके दर्द में आराम मिल जाएगा। सर्, सिर लोकल यूज देखी है। क्या होगा। सिर लगाई है तो हमारे बती, प्रताब जी। ने हमारे साथ जबरतस्ती की। और फिर अपने गुंडों और टेज प्रकाश को भेज कर हमें धमकाया। पर इससे भी उनका मर नहीं भरा। अभी दो दिन पहले, उनके छोटे भाई, शत्रु ने हमारे साथ जबरतस्ती की। हमारे कमरे में मेरे घाव पर मरहम लगाने के बहाने। उसने। और जब हमने परताब जी को शत्तु जी के बारे में बताया। तो उन्होंने फिर गुंडे भेज कर हमें मारा पीटा। और कहा कि पुलिस के पास हम ना जाए। पर हम पुलिस के पास जाकर करते भी तो क्या करते। क्योंकि हम गए थे पुलिस के पास। पर हमें उनसे कोई मदद नहीं मिली हमारी सुरक्षा के लिए एक कॉन्स्टेबल तक नहीं दिया मैं डोक्टर सहीद हूँ सपना जी के बाएं हाथ में काफी गहरी चोटाई है जिसकी वएजे से हमें प्लास्टर लगाना पड़ा एक नंबर के धोक्या वाज़ातों एरे शिंदकी बरबाद कर दियो तुमने जब तुम सब्चारीफ कर दे जब कहते थे कि तुम उनसे पयार करते हो मैंने कभी नहीं सोचेते हो मैं इतने घटिया इंसार होगे पिंकीप, बेटा, तुमिस्काइए अपको प्लीस रहने दीजिये, आप बीच में नाही बॉलिये, ऐसे भी किसी रेपिस्से मैं शादी नहीं कर सकती, तो आप भूल जाएए, इस घर कभी भव मनूगी मैं, ये रिष्टा मैं थोड़ती हूँ, शकल मत दिखाना कभी अपनी पिंकीप, पिंकीप, शत्रू, चिंता मत करना है, हम सब ठीक कर देंगे है, बिकुल चिंता मत करना है, अभी बात करते है एज, कहा हो तुम, अभी काभी निकलो, क्या बोल रहा हैं, अभी काभी निकलो, उस औरत ने जो भी इन्जाम लगाए हमारी खिलाब, सब का सब करो उसके साथ मुझे इस परताब से फिर से बात करनी होगी, तुम जा के तेज का पता लगाओ, सर, क्या दा हो यह चल रहा है, सर, वो सपना जो बूल रही है, जूट बूल रही है, वो और जना चेक करो सर एक मने दिहाई है बाड़ी को नीजे उता रहा मैंने सपना भाभी को कभी बुरी नजर से नहीं देखा रुपो तो मेरी लिए मासमान थी उनकी गलत दिल्जाम ने मेरी सिंतकी पर बात करती मैं फिर भी लढ़ने के लिए तयार दाओ पिकी ने मुझे रिस्ता दोर दी अब मेरी लिए जीरे का कोई मतलब लिए अब मुझे माफ करतू शत्रोग आप शांतो जाओ लेकिन सुरी तुम्हारे साथ चलना पड़ेगा लेके चलो बढ़ी को पोस्पाटम के ले बहेज़ा और यह एविडेंस पैक में डालो इसमें पैजी सपना दीदी सपना दीदी सपना दीदी परता पियादा परता पियादा आप भोलो Sir, Fertilis a plan के बास एक बोड़ी मेली मैं वही जा रहा हूँ ठीक है पॉस्ता हूँ Sir, बोड़ी थीज प्रकाश लेए तुटवा मूबाइल फोन मिला और यह यह लोकेट यह पास में पड़ावा मिला आप Charma, इस जगह का डम्टाटा निकलवाओ क्योंकि यह लोकेट में पहचानता हूँ किसका है तेरह यह लोकेट तेज की लाश के पास मिला हमें और तेरह फोन की लोकेशन भी वही गी थी और यही नहीं तीन महीने पहले जगल में पुष्पा की लाश मेली वाभी तेरह फोन की लोकेशन उसी समय की दिखा रहा है बोल क्या क्याना तुझे क्योंकि यह लोकेट में पहचानता हूँ किसका है सोच लो अभी में टाइम यह अभी बताओगी यह अभी यह तेरा नाता के वह सच्चाई में बताओगी पहले तो यह बता कि तेज परकाश को क्यों मारा तुझे प्यूकि वह तुझे मानने आया था बताती हूँ बताती हूँ बलो तेज परकाश ने हमें बात करते हूँ सुन लिया था पुषपा को मार कर सरपंच की कुर्सी पर बैठने का प्लैन तो हमारा पूरा हो गया लेकिन हम अभी भी एक रबर स्टैंप हैं तुम दोनों भाईों के ऊपर रेप का इलसाम लगा के हमें गाओं वालों से भर भर के सहानुभूती मिल रही है तुम देखना बुदिन दूर नहीं सप्ता की बागदोर हमारे हाथ से दूर नहीं और यह दोनों भाई अब जेल में सड़ेंगे और अभी पुलीस भीने जल्दी के रखता है कर लेगे हमने सब सुन लिया है वो ने जो कुछ भी भाईयाजी के ले किया ना उसके लिए जिंदिगी भर जेल में सड़ोगे रुगो मैं भी पुलीस को बताता हूँ राज पकड़ों से और पुष्पा को क्यो मारा? पुष्पा की टेंपरेरी बीवी का सपना मेरे पती अमर ने कहके ठुकरा दिया कि मैं गैर मर्द के साथ कैसे रह सकती हूँ बेवकूफ था वो लेकिन जब मुझे पता चला कि पुष्पा पुष्पा की बीवी बनने वाली है और पुष्पा पुष्पा के घर में है तो मैं पुष्पा से मिलने उसके घर पर गई मुझे पता था पुष्पा से मिलने उसके घर पर गई मुझे पता था पुष्पा हर शाम को शराब कीता है जब मैं वहां पहुंची तो मैंने देखा कि हमने राजेश्वरी को चोरी करते हुए देखा है सारी पुष्पा मैं पुष्पा के कमरे में गई और उसे मैंने बताया कि परताब शरा पीने के बाद एक अलग आदमी बन जाता है मैंने कहा था ना तुम्हें देख लिया ना अपनी आखों से पर उनोंने वादा किया था कि वो हमें कभी नहीं चुएंगे पुष्पा कोई भी आदमी इस बात पर कायम नहीं रह सकता परताब जैसा आदमी जिसके पास सत्ता की कुरसी है पावर है वो तो कभी भी नहीं देखो पुष्पा अगर तुम अपनी इज़त बचाना चाहती हो तो चली जाओ यहां से ना जाने कितनी औरते इसकी दरिंदिगी का शिकार भी है और इन आदमीयों को क्या है इनको तो रोज कोई ना कोई चाहिए हाँ तुम सही कह रही हो देखो हम तुमें घर छोड़ देते हैं हम बहार तुमें मिलेंगे तुम अपना सामान ज़दी से पैक कर लो हलो अखिलेश मैंने राज को पहले ही गाड़ी तेयार अपने के लिए बोला था कुष्पा तुमने बहुत सही फैसला किया तुम हमको ना गाहों के भारी छोड़ देना ठीक है तुमें काम करो अब प्रताब जी को फोन करके बोल दो कि तुम उनसे शादी नहीं करना चाहते पाकि वो तुम्हारा पीछाना करें हलो हम बोल रहे हम ये शादी नहीं काना चाहते इसलिए हम अपने पती के पास वापस जा रहे हैं क्या तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो हलो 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 कुष्पा अरे ये क्या कर रही हो? ललन को कॉल कर रहे हैं उन्हें पता तो दें के हम गाउं वापस आ रहे हैं अरे नहीं हलो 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 अरे लाग रुपे मैंने अपने पास रख लिये और फिर हमने गाड़ी को अच्छे से साफ करके उसे बेश दिया हम वैसे तुम बहुत कमाल की अक्टर हो और पुष्पा को रास्ते से अटाकर तुम खुद इसकी बीवी बन गई वाह और बहुत अच्छा नाटक किया तुमने उनकी बीवी बनने का जैसे वो बोलतारा आ वैसे करती रही एकदम गुडिया बनके हाला कि इस बिच राज ने कई गलतियां की पर वो मैंने सब संभाल ली मैं बस अपना समय काट रही थी परताप और शत्रु के खिलाफ जो तुमने कम्प्लेंड की थी वो छुटी थी शत्रु तो मुझे अपने मा समान मानता था पूरी कुरसी रबर स्टैंप बनके नहीं रहना चाहती थी मैं स्टैंप लगाने वाला हम बनना चाहती थी इनके खिलाफ चार्शेट बनाओ और अब जेल में बनना तुम सरपंच मा मिलेगी तुम्हें कुरसी लालच ने तीन लोगों को मौत के घाट उतार दिया राजीश्वरी प्रताप को लालच के कारण बदनाम कर रही थी सपना को पुषपा को मार के टेंपरेरी वाइफ बनने के बाद भी लालच खतम नहीं हुआ उसे और चाहिए था और प्रताप वो सरपंच की कुरसी पर बियंतरन रहे रहने के लिए टेंपरेरी बीवी लाने को तैयार हो गया और चार परिवार बिखर गए हमारे पूरवजों ने बिलकुल ठीक कहा है लालच बुरी बला है तो चलिए मैं दव्यांका तृपाथी दयाब लेती हूँ आपसे विदा फिर मिलूंगी क्राइम पेट्रोल सतर्क के नए एपिसोड के साथ आप सतर्क रहे सुरक्षित रहे और देखते रहे रहे क्राइम पेट्रोल सतर्क जहन क्राइम क्राइम पेट्रोल सतर्क रहे रहे ले बला है